हो गया। गुड इवनिंग आप सभी को, मैं LAXMAN VAIDWAN आप सभी का स्वागत करता हूं Adhyayan Mantra के यूट्यूब चैनल और अपनी करंट अफेयर की क्लास में। पाँच दिन का जो मेरा चैलेंज है चौबीस से लेकर अट्ठाईस तारीख, उसके लिए मैं स्पेशल क्लास बनाने जा रहा हूं आप लोगों के लिए। उससे पहले भी सारी क्लास बना रखी है, पिछली क्लास भी देख लेना, बहुत ज़्यादा हेल्प देगी क्योंकि वो थोड़ी डिटेल में हो रखी है और अभी जो सवाल हो रहे हैं वो थोड़े फास्ट फास्ट हो रहे हैं क्योंकि टाइम बाउंडेशन है इसमें। ठीक है, गुड इवनिंग आप सभी को। आप आ जाओ तो फिर मैं स्टार्ट कर दूँ अपनी क्लास। आज बहुत अच्छे सवाल हैं, डेली अच्छे ही रहते हैं लेकिन आज थोड़े और अच्छे हैं। चलें करें स्टार्ट। चलिए सवाल को स्टार्ट करते हैं। आप सभी को नमस्ते, नमस्कार, गुड इवनिंग। ठीक है, चलो प्रणाम क्षितिज। चलिए आज अपने पहले सवाल से चलते हैं हम। ठीक है, सवाल नंबर पहला, मतलब कल हम 75 कर चुके हैं, आज हमारा जो सवाल रहेगा 76 से स्टार्ट होगा। ठीक है, 76 से। चलिए आज कुछ अलग तरीके से लाया हूं मैं कुछ सवाल आपके लिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। चलो पहला सवाल क्या है, देखो ये मैं बता दूं आपको, पहले जो स्टार्टिंग के 20 क्वेश्चंस हैं, 19 20 क्वेश्चन ये बुक्स पे रिलेटेड हैं। ठीक है, किसको, किस बुक्स को किसने लिखा है, ठीक है, किस बुक को किसने लिखा है, कौन सी बुक का ऑथर कौन है। ठीक है, तो इस तरीके से चलेगा आज का हमारा थोड़ा सा ये सेशन कई सवालों के लिए। ठीक है, तो the earth spinner, ठीक है, द अर्थ स्पिनर बुक किसने लिखी है, who is the author of the book earth spinner. ठीक है, तो इसका जवाब, क्योंकि मैं ऑप्शन नहीं करूंगा ताकि क्या होता है ना, जल्दी जल्दी में ना फिर वो ऑप्शंस के चक्कर में आपसे ना टाइम थोड़ा कम दिया जाता है, तो मैं थोड़ी डिटेल में लाया हूं, बड़े ध्यान से देखो। ठीक है, who is the author of the earth spinner, ठीक है, इस बुक का ऑथर कौन है। देखो कैसा लगा इस तरीके से अभी कुछ सवाल हमारे चलेंगे जो आपको बेहद ज्यादा पसंद आने वाले हैं। ठीक है, द अर्थ स्पिनर जो बुक है उसकी जो ऑथर है कौन है, अनुराधा रॉय है। ठीक है, अनुराधा रॉय क्या है, Anuradha Roy is a Indian novelist, journalist and editor, एक भारतीय उपन्यासकार, पत्रकार और संपादक हैं। ये इनका फोटो है, इनकी तस्वीर को दिमाग में डाल लो। और अनुराधा रॉय ने क्या लिखा है, द अर्थ स्पिनर। ठीक है, हो गया। तो इस तरीके से आपके दिमाग में इसको रिकॉल कर लो इस बुक को, तो कि द अर्थ स्पिनर जब भी आए तो चेहरा भी आपके सामने हल्का हल्का हो और आपके सामने नाम आ जाए अनुराधा रॉय। ठीक है, चलो अगले सवाल पे, अगले सवाल पे चले। चलो अगले सवाल पे, सवाल नंबर कह रहा है हमारा दो।
Who is the author of how the earth got its beauty? ये सवाल मैं अपनी पिछली क्लास में करा चुका, ठीक है, बट जो कुछ नए बच्चे होंगे मुझे लगा कि उनको इस सवाल का, इस किताब के बारे में जरूर पता हो, तो इसलिए मैं ये सवाल फिर ले आया, ठीक है। बस यही एक सवाल है जो मैं लेके आया, ओके। उसके बाद आप चलो, इसका सही जवाब क्या रहेगा? इसका सही जवाब है सुधा मूर्ति। अब सुधा मूर्ति के बारे में जान लेते हैं। पहले देखो कितनी खूबसूरत महिला है, ठीक है, इनकी बुक का कवर देखो, उससे भी ज्यादा खूबसूरत, ठीक है। इन्होंने पूरी की पूरी अपना ना अर्थ को, पृथ्वी को देखो किस तरीके से डिजाइन किया अपने कवर पेज को, ठीक है। तो अब सुधा मूर्ति के बारे में जान लेते हैं। Sudha Murty is an Indian engineer, teacher, author and the social worker. She is also the chairperson of Infosys, ठीक है, इन्फोसिस की क्या चेयरपर्सन भी है ये, ओके। उसके बाद हम बात करते हैं, ये she is married to the co founder of Infosys N R Narayan Murthy, ठीक है। तो इन्फोसिस के जो को फाउंडर हैं वो इनके हस्बैंड हैं, इनके पति हैं, समझ गए। तो हिंदी में पढ़ लें या मैं बोल देता हूं, सुधा मूर्ति एक भारतीय इंजीनियर, शिक्षक, लेखक और एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं। वह इन्फोसिस फाउंडेशन की चेयरपर्सन भी हैं। उन्होंने इन्फोसिस के सह संस्थापक एन आर नारायण मूर्ति से शादी भी की हुई है। देखो मैं ये डिटेल क्यों लाया हूँ ऑथर की, कि आपको भी पता होना चाहिए। देखो बहुत सारी बुक लिखी जाती है हर रोज, बहुत सारी करंट अफेयर में डाल के आपको लोग पढ़ा भी देंगे, ठीक है। तो उसमें क्या रहेगा कि आप किसने बुक लिखी है उस आदमी के बारे में तो जानो, आदमी के बारे में जानना ज्यादा इंपॉर्टेंट है पेपर में आने के लिए सवाल को। वो बुक्स नहीं पूछते आपसे, वो देखते हैं कि कौन सा व्यक्ति ज्यादा प्रोमिनेंट है, प्रसिद्ध है, उसकी बुक के बारे में आपसे वो पूछ लेते हैं, ठीक है, या फिर वो किसी ना किसी खबरों में रहा हो। चलो अगले सवाल पे, सवाल नंबर आपका 78, 78 में क्या है, who is the author of the year that was, ठीक है, the diary of a 14 year old girl, ठीक है, वह वर्ष जो नहीं था, एक 14 वर्ष की बच्ची ने लिखी है ये बुक, समझ रहे हो ना, एक 14 साल की लड़की ने इस बुक को लिखा है, ठीक है। कोविड नाइनटीन के टाइम पे जब लॉकडाउन लगा और जब एकदम से लोग एकदम बंद हो गए, उनको पता ही नहीं था कि ऐसा भी कभी लाइफ में हो सकता है कि रातों रात हमें घर में बंद होना पड़े। नोटबंदी के बाद में यही एक ऐसा इंसिडेंट था मार्च 2019 में, 2020 में, कि लोगों को झटका लगा, ठीक है। इसके बारे में आओ तो ये है वो लड़की 14 साल की, ठीक है। इसकी बुक का कवर देखो, बुक का कवर देखो, the year that was the diary of a 14 year old girl. ये है ब्रीशा जैन, ठीक है। ब्रीशा जैन क्या है, 14 year girl which chronologize the lockdown day seen through her eye at the COVID-19 pandemic spending last year, ठीक है। इनकी इसकी जो बुक है इसका विमोचन किसने किया था, अनाउंस किया, पब्लिश वो ये किया था शबाना आजमी ने, ठीक है। इनके साथ इनका फोटो है। 14 साल की लड़की जो लॉकडाउन के दिनों में को अपनी आंखों से देखती है, पिछले साल फैली कोविड नाइनटीन महामारी के रूप में, उसको इसने इस बुक में अपना लिखा है एक्सपीरियंस। आवाज कम आ रही है बच्चे बोल रहे हैं भाई, चेक करना, आवाज चेक करना।
ठीक है बच्चा, अब अब आ रही, बढ़िया आवाज आ रही है हमारे पास, ठीक है। तो ये पता है, अब ये इस बुक का जानने का क्यों, क्योंकि चौदह साल की लड़की ने लिखा है इस बुक को, समझ रहे हो। जब आप और हम अमेजन पे और नेटफ्लिक्स पे सीरीज देख रहे थे ना, तो एक बच्ची थी जो ये बुक लिख रही थी, तो इस वजह से क्या हो सकता है ये सवाल आपसे पेपर में पूछ ले, और सारी चीजें पेपर में आने के लिए तो पढ़ी नहीं जा सकती, समझ रहे हो ना। तो कुछ चीजें नॉलेज के लिए भी हो, वो आ भी जाए पेपर में और ना भी आए तो आपको पता जरूर हो। आवाज कम आ रही है मेरे को बार बार, ये आप प्लीज डिस्टर्ब कर रहे हो, आ रहे हैं ठीक, ओके ठीक है, आवाज बिल्कुल ठीक है नहीं, हाँ ठीक है। चलो अब चलते हैं अपने अगले सवाल पे। सवाल number 79, who is the author of leopard diary the rosette in India? बताओ क्या है leopard diary the rosette in India, ठीक है। मुझे पता है आज मैं आपसे ये पूछने वाला नहीं हूँ कुछ सवाल तो इसका क्या है उसका क्या है, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, उसके बाद वो ए का बी, बी का सी वो भी कर लेंगे, क्योंकि वो कॉमन सेंस के सवाल होते हैं, उस पर हम वहां पे बात कर लेंगे, ठीक है। चलो इसके बारे में देखो, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको ये तरीका अच्छा लग रहा होगा, बुरा लग रहा होगा तो उसके लिए माफी चाहूंगा, ठीक है। पर मैं बड़ी मेहनत करके ये ढूंढ ढांड के बना बनू के लाया हूँ, अगर आपको अच्छा ना लगे तो कुछ और अच्छा कर लेंगे। तो इसके बारे में पढ़ो, संजय गुबी ने लिखी है ये बुक, क्या, लेपर्ड द लेपर्ड डायरी, ठीक है, द रोजेट इन इंडिया। देखो अब इनके बारे में जान लेते हैं क्या, संजय गुबी। देखो मैं पेन नहीं चला रहा हूं अपने पीपीटी पे, क्योंकि पीपीटी से पढ़ा रहा हूं तो थोड़ी डिस्टर्ब हो जाएगी पीपीटी अगर मैंने राइट डाउन किया तो। अच्छे से पीपीटी को देखना और अपने स्क्रीनशॉट लेके पढ़ लेना। His work focus on the conservation of large carnivore like tiger and leopard. Working, अच्छा अब इनके बारे में बता दिया। अब working as a scientist with Nature Conservation Foundation, a Mysore based NGO, एक एनजीओ में अब ये साइंटिस्ट के तौर पे काम कर रहे हैं। इनका काम क्या है? इनका काम बांगों और तेंदुओं जैसे बड़े मांसाहारियों के संरक्षण पर केंद्रित है। मैसूर स्थित गैर सरकारी संगठन यानी कि एनजीओ में ये क्या है, एक साइंटिस्ट के तौर पे, वैज्ञानिक के तौर पे काम कर रहे हैं, ठीक है। तो चलो इनके बारे में हमने बता दिया। अब अपने अगले सवाल पे, सवाल नंबर 80। सवाल नंबर 80 पूछ रहा है आपसे, एक साधारण जीवन, एक भारतीय का चित्र, an ordinary life portrait of an Indian, ठीक है। इस बुक के ऑथर कौन है, ठीक है। चलो इस बुक के ऑथर कौन है इस पे चलते हैं। आ गया। अब इनके बारे में जानना बहुत जरूरी है। अब देखो मैं ऐसे ऐसे सवाल लाए हैं कि वो जो बुक है ना वो किस ऐसे इंसान से रिलेटेड है जिसने हमारे देश में कुछ ना कुछ इस तरीके का सहयोग दिया है जो बहुत ही बहुत क्या था, इंपॉर्टेंट था, ठीक है। तो इस बुक के राइटर कौन है, an ordinary life portrait of an Indian, इसके हैं अशोक लवासा, ठीक है। इन्होंने क्या बुक लिखी है देखो ध्यान से, Ashok Lavasa an ordinary life portrait of an Indian generation, ठीक है। अच्छा ठीक है, तो।
अब अशोक लवासा के बारे में पढ़ो, ठीक है। अशोक लवासा क्या कहते हैं, अशोक लवासा के बारे में, ठीक है। अशोक लवासा जो है हरियाणा कैडर 1980 बैच के क्या है, आईएएस ऑफिसर रहे हैं, ठीक है। ये दो बार, ठीक है, चुनाव आयुक्त भी रहे हैं भारत के, ठीक है। क्या रहे हैं, चुनाव आयुक्त, तो पढ़ लिया हमने। इलेक्शन कमिश्नर भी रहे हैं क्या, इंडिया के, ठीक है। तो अशोक लवासा ने ये बुक लिखी है ordinary life portrait of an Indian, ठीक है। चलो अगले सवाल पे, सवाल नंबर हमारा आ गया 81, द इंडिया स्टोरी, ठीक है। एक और बुक का नाम आ गया हमारे पास द इंडिया स्टोरी, समझ रहे हो ना। तो द इंडिया स्टोरी के बाद में बात करें तो हम इसके बारे में करते हैं, इसके ऑथर के बारे में। तो देखो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन के बारे में आ गई बात, ठीक है। तो देखो यहाँ दो चीज हो रही है, पर्सन इन न्यूज पूछ ले, क्यों विमल जलाल क्यों अब न्यूज में थे, तो उनकी एक बुक की वजह, एक बुक की वजह से वो क्या थे, खबरों में थे, समझ गए। तो यहाँ से भी एक सवाल बन सकता है। तो विमल जलाल क्या थे, देखो मैं इसलिए डिटेल लिख के लाया हूँ थोड़ी सी, क्या पता उनकी बुक ना पूछे, आपसे विमल जलाल पूछ ले इनडायरेक्ट सवाल। तो अब विमल जलाल अगर पूछ ले और ऑप्शन में हो तो क्या होगा, यहाँ पे देखो a former governor of Reserve Bank of India, कौन है, विमल जलाल, आप, आपके आरबीआई के जो है पूर्व गवर्नर रहे हैं, ठीक है। और हाउस ऑफ इंडिया पार्लियामेंट, ठीक है, अपर हाउस राज्यसभा के सदस्य भी रहे हैं, ठीक है। कब से कब तक, 2003 से लेके 2009 तक। भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर हैं और 2003-2009 के दौरान भारत की संसद के उच्च सदन राज्यसभा के मनोनीत सदस्य थे, मनोनीत, ठीक है, मनोनीत सदस्य थे, समझ रहे हो ना आप। तो अब इस पे क्या करेंगे हम, इसको एक बात और याद रखना इसके साथ साथ कि ये एक मनोनीत सदस्य थे, डन। चलो आगे, ये हमने बता दिया the India story Vimal Jalan ने लिखी है, आरबीआई के पूर्व गवर्नर ने। अब चलो सवाल, सवाल नंबर 82। अब देखो ये बहुत अच्छी बुक है, आपका दिमाग खोल देगी अभी दो मिनट के लिए। आपको क्या पता पेपर में पूछ ले, मेरे को लगता है अगर मैं एग्जामिनर हूं तो मैं ऐसे सवाल तो जरूर डालूं पेपर में। द ग्रेट बिग लॉयन, ठीक है, द ग्रेट बिग लॉयन, ठीक है। तो इसके बारे में पढ़ लो, इस बुक के बारे में थोड़ा आश्चर्यचकित हो जाओगे। देखो इस बच्ची को देखो, समझ रहे हो ना आप, क्रिसिस नाइट, ये एक लड़की है जिसने एक साल की उम्र में पढ़ना सीख लिया था और तीन साल की उम्र में इसने ये बुक लिख दी। तो देखो ध्यान से देखो, द ग्रेट बिग लॉयन। तो इस बच्ची के बारे में अगर ये ग्रेट बुक लायन आ जाए तो मतलब ये एक इंस्पिरेशन है, इसको ना एज ए एग्जाम में ना आए ना आए, लेकिन एक इंस्पिरेशन का सवाल है कि एक तीन साल की बच्ची इतनी क्रिएटिव हो गई कि एक साल में तो उसने पढ़ना सीख लिया और तीन साल में उसने कुछ चीजें अपना डायग्राम वायग्राम बना के एक बुक में अपना सेट कर दिए कि जो बच्चे डर जाते हैं ना, छोटे छोटे बच्चे किसी चीज से डर जाते हैं, अंधेरे से, इस तरीके की चीजों से, तो इसने वो उस बारे में इस बुक में लिखा है, समझ गए। तो चलो अगले सवाल पे अपने।
सवाल नंबर 83, 83 इस बुक का बताओ, कानून और न्याय में विसंगति, anomalies in law and justice, कानून में और न्याय में विसंगति के बारे में ये बुक लिखी गई है। ये बुक किसने लिखी है, समझ रहे हो, ये बुक किसने लिखी है। अब इस पे चलते हैं हम। देखो मेरी बात सुन लो, मैं बहुत प्यार से समझा रहा हूँ, मेरे बहुत प्यारे प्यारे बच्चे हैं इस पूरी की पूरी क्लास में, और जो ये वॉइस को लेके फालतू में डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं ना, तो प्लीज़ ये एलिमेंट ना, आप बच्चों, आपको जिसको अच्छी आवाज़ आ रही है ना वही निपटो इनसे, ठीक है। ये डिस्ट्रैक्ट करने वाली बात है, आप ही निपट लो, जिसको अच्छी आवाज़ आ रही है वो खुद ही जवाब दे दो कि अच्छी आ रही है नहीं आ रही है, समझ रहे हो। तो चलो अगले सवाल पे। ये हमारा क्या था, anomalies in law and justice, कानून में न्याय और विसंगति, इसकी, इस बुक को किसने लिखा, देखो ध्यान से, ठीक है। ये किसने लिखा, आर वी रविंद्रन ने लिखा। अब आर वी रविंद्रन जी के बारे में जाने तो justice R V Raveendran is a former जज ऑफ the supreme court. ये क्या है, सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, इन्होंने ये बुक लिखी है, क्या, कानून और न्याय में विसंगति, anomalies in law and justice, ठीक है, समझ रहे हो। तो देख लो सारी बुक जो मैं जिसके उतर लाया हूँ ये पेपर में आने लायक है, और ये ऐसे ऐसे लोगों ने लिखी है, मैं बता रहा हूँ प्रोमिनेंट लोग रहे हैं ये हमारे देश में, है मतलब अपने पद पे प्रोमिनेंट रहे हैं, समझ गए। तो चलो आगे, सवाल नंबर 84, इस बुक के बारे में बताओ, the nutmeg's curse parables for a planet in crisis, ठीक है। इस बुक के ऑथर के बारे में चलते हैं। देखो अब इनके बारे में पढ़ो, ये भी एक महान व्यक्ति हैं। ये बुक किसने लिखी है, अमिताभ घोष ने, ठीक है, अमिताभ घोष ने लिखी है। अमिताभ जी के बारे में पढ़ लें तो कल भी मैं, परसों भी मैंने आप लोगों को एक ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में बताया था, साहित्य के उस क्षेत्र में सबसे बड़ा पुरस्कार होता है, ठीक है। तो हम अमिताभ घोष को क्या कह रहे हैं, Amitav Ghosh is a Indian, ठीक है, Indian writer and the winner of the Jnanpith पुरस्कार, ठीक है। ज्ञानपीठ पुरस्कार इन्होंने जीता है। अब ये पूछ ले कि ज्ञानपीठ पुरस्कार इनमें से किसने जीता है, ये सवाल बन जाए और अमिताभ घोष वहां पे एग्जाम्पल में हो तो क्या होगा, अगर ज्ञानपीठ पूछ ले और अमिताभ घोष वहां हो और अन्य कोई हो जिसने ना मिला हो, तो इसमें ये सवाल भी बन सकता है, समझ रहे हो। चलो आगे, सवाल नंबर आपका आ गया 85, होम इन द वर्ल्ड, ठीक है, ये भी एक किताब है होम इन द वर्ल्ड, तो इसके बारे में भी चलो जाने कि ये किताब किसने लिखी, होम इन द वर्ल्ड। अब देखो ये भी एक प्रोमिनेंट आदमी आपके सामने आ गए, कौन है, अमर्त्य सेन, ठीक है। किस, ये बुक देखो कितना अच्छा कवर, कितने अच्छे हमारे अमर्त्य सेन जी, ठीक है। अब इनके बारे में बहुत बार आप पढ़ ही चुके, पर जिसको नहीं पता उनके लिए भी बता देते हैं ये क्या है, एन इंडियन इकोनॉमिस्ट, ठीक है, एंड फिलोसफर, ठीक है। He was awarded the Nobel, ठीक है, नोबेल प्राइज से कब मिला इनको, इकोनॉमिक साइंस में इनको नोबेल प्राइज मिला 1998 में, और भारत रत्न कब मिला इनको 1999 में, समझ गए। तो ये बुक अब याद रखना, होम इन द वर्ल्ड जहां पूछ ले तो अमर्त्य सेन का नाम होगा, ऑप्शन में लगा देना, समझ गए। चलो अगले सवाल पे, अगला सवाल क्या कहता है, सवाल नंबर 86, Star gazing the player in my life, ठीक है, ये भी एक बुक है 86 नंबर पे सवाल पे, इसके बारे में भी आ जाओ। अब इन सबको सबके सब जानते होंगे, ठीक है, ये है रवि शास्त्री। अब समझ रहे हो, ये रवि शास्त्री है, इन्होंने ये बुक लिखी है, समझ रहे हो ना, star gazing the player in my life, ठीक है। अब ये मैं क्यों लाया, अगर आपको ये सवाल आ गया कि ये बुक किसने लिखी है और ऑप्शन में रवि शास्त्री ना लिखा हुआ और वहां पे अगर रविशंकर जय रिथा शास्त्री लिखा हुआ, ठीक है, जयदित्रा शास्त्री, तो ऑप्शन में ध्यान से रखना। तो इनका पूरा नाम क्या है, इनका पूरा नाम है रविशंकर जयदित्रा शास्त्री, रविशंकर जयदित्रा शास्त्री इनका पूरा नाम है। ये क्या है, इंडियन क्रिकेट टीम के कोच हैं, ठीक है, पहले कमेंटेटर भी रहे हैं, क्रिकेटर भी रहे हैं और करंट हेड कोच, समझ रहे हो ना, हेड कोच तो कई सारे होते हैं टीम में, कोई बॉलिंग कोच होगा, कोई फील्डिंग कोच होगा, ये एक हेड कोच हैं इंडियन टीम के, ठीक है। तो इन्होंने क्या बुक लिखी है, star gazing the player in my life, समझ गए। चलो अगले सवाल पे, सवाल नंबर आ गया 87, लैंग्वेज ऑफ ट्रुथ एसे 2203 से 2020, 2020, ये किसने लिखी है? अब इसके बारे में भी चलें। 87 में क्या कह रहे हैं सर, याद कैसे रहेंगे, याद रहेंगे दिमाग से, जो यहाँ लिखा जा रहा है वो इतनी अच्छी खूबसूरती के साथ लाया है, जब वो दूसरे वाले का स्क्रीनशॉट लेकर रख लो, ये बुक किसने लिखा है ये याद रखो। अगर आपको लगता है कि आ, क्या नाम है उससे ज्यादा याद होता है आपको, ऑप्शन ए का बी, बी का सी, सी का डी, तो चलो कोई बात नहीं, आगे इतनी मेहनत नहीं करेंगे, ठीक है। लैंग्वेज ऑफ ट्रूथ एसे 2003, 2003, 2002, ये किसने लिखी है, ठीक है, ये लिखी है सलमान रुश्दी ने, ठीक है, एक बहुत ही फेमस नॉवेलिस्ट हैं। सलमान रुश्दी क्या है, सलमान रुश्दी क्या है, इंडियन बॉर्न, भारत में पैदा हुए ब्रिटिश अमेरिकन नॉवेलिस्ट हैं, ठीक है। इनके बारे में आपने बताया, सलमान रुश्दी भारतीय मूल के ब्रिटिश अमेरिकी उपन्यासकार हैं और निबंधकार हैं, समझ गए। तो ये लैंग्वेज ऑफ ट्रूथ अगर पूछ ले तो सलमान रुश्दी ऑप्शन में होगा, वहां पे लगा देना। सवाल नंबर आ गया अगला 88, ये सब इस, इस जो जिस ऑथर को सब पहचान लेंगे। देखो किताब का नाम क्या है, सच कहूं तो, सच कहूं तो, समझ रहे हो ना, तो किताब का नाम है हमारा सच कहूं तो। तो अब ये इस पे हम बात करते हैं, ये किसने लिखी है। देखो आ गया ऑप्शन, सही जवाब। अब देखो मैं जानबूझ के फोटो लाया कि आपको पता लगे कि ये देख लो, ये हमारी नीना गुप्ता जी हैं। आप इनको कभी थोड़ा सा, ठीक है ज़्यादा नहीं बोलूंगा, ठीक है, फोटो में ही मेरे को लगता है एक पिक्चर जो है बहुत कुछ बयां कर जाती है, तो आप समझो। तो इन्होंने एक बुक लिखी है सच कहूँ तो, समझ रहे हो, तो बहुत अच्छी एक्ट्रेस है ये, ठीक है। अभी एक डायल हंड्रेड नंबर भी इनकी मूवी एक सीरीज आई है, वो भी काफी बढ़िया है, तो बच्चों अगर देखे टाइम लगे तो जरूर देखना, ठीक है। तो ये किसने लिखी सच कहूँ तो, नीना गुप्ता ने। नीना गुप्ता के बारे में कुछ ज्यादा बात करने की वही नहीं है। तो एक भारतीय अभिनेत्री, टेलीविजन निर्देशक है, कलाकार, ठीक है। इनके बारे में एक बात यहाँ मैंने लिखी है, फुल, इन्होंने वो छोकरी एक युवा विधवा की भूमिका निभाई थी, जिसके लिए इनको सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार मिला था। अगर ये पूछ ले कि इनको कौन सा पुरस्कार मिला था, या फिर ये पूछ ले कि राष्ट्रीय पुरस्कार इनमें से किसको मिला था और वहां पे नीना गुप्ता हो अवेलेबल, तो आंसर ये सवाल भी बन सकता है, तो इसका जवाब भी दे सकते हो। चलो आगे, सवाल number 89, India and Asian geopolitics the past and the present, समझ रहे हो? India and Asian geopolitics the past present, ये इसको किसने लिखा? देखो ये क्या है, ये हमारे शिवशंकर मेनन जी, ये क्या रहे हैं, इंडियन आपके डिप्लोमेट रहे हैं, ठीक है, राजदूत रहे हैं बहुत सारे देशों में, श्रीलंका में भी रहे हैं, ठीक है। तो इंडियन ये क्या है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, जैसे अभी अजीत डोभाल जी है ना, पीएम नरेंद्र मोदी के कार्यकाल में जैसे हमारे अजीत डोभाल जी हैं, ऐसे ही मनमोहन सिंह जी के कार्यकाल में ये थे Shivshankar Menon, NSA national security adviser, समझ गए। तो इन्होंने एक बुक लिखी है India and Asia geopolitics the past and the present, ठीक है, समझ रहे हो। चलो आगे, सवाल नंबर 90, नब्बे, believe what life and cricket taught me, ठीक है, believe what life and cricket taught me, ये एक बुक है, ऑब्वियसली क्रिकेट है तो क्रिकेट के बारे में है, तो क्रिकेट के खिलाड़ी नहीं लिखी होगी, ये तो सेंस आ जाएगी, लेकिन वहां पे ऑप्शन में कई सारे खिलाड़ी होंगे तो उसमें कंफ्यूज हो जाओगे, तो आप दिमाग में डाल लेना। देखो जो बच्चे कह रहे थे ना कैसे याद रखें, इस वाले पेज का स्क्रीनशॉट ले लेना बस, समझ रहे हो। तो बिलीव what, ये किसने लिखी है? सुरेश रैना ने लिखी है। सुरेश रैना क्या है? Cricketer, Indian cricketer, Chennai Chennai super king से आईपीएल में भी खेलते हैं, ठीक है। तो इन्होंने बुक लिखी है believe what life and cricket taught me. चलो आगे, अगला सवाल क्या कहता है, 91, एग्जाम वॉरियर, ये पक्का सबको पता होगा, मेरे आंसर देने की जरूरत नहीं है। इसका बताओ किसने किया, बताओ बिना गूगल करे, ईमानदारी से बताना। इसका जवाब मैं नहीं बताऊंगा, कमेंट बॉक्स में बताओ, क्योंकि मैं तो बड़े सही तरीके से टाइम से चल रहा हूँ। बताओ इसका सही जवाब क्या रहेगा। एग्जाम वॉरियर किसने लिखी, who is the author of exam warrior, बताओ। आया किसी का? आ, गुड, बिल्कुल सही। एग्जाम वॉरियर किसने? नरेंद्र मोदी जी ने, ठीक है। एग्जाम बुक का कवर देखो कितना फनी है, एग्जाम वॉरियर, समझ रहे हो किस तरीके का इसका बुक का कवर है। ये किसने? प्रधानमंत्री मोदी जी ने, ठीक है। इसके बारे में देख लो, परीक्षा योद्धाओं को युवा छात्रों के लिए परीक्षा के लिए तनाव, परीक्षा के लिए ये क्या रहेगा, परीक्षा के लिए तनाव से निपटने की मदद करने के लिए ये प्रधानमंत्री जी ने बुक लिख दी। बड़े उम्दा आदमी है, ठीक है। 92, सवाल number 92, stories I must tell an actor's emotional journey. 92, 92 सवाल का ऑथर बताओ, इस बुक का ऑथर कौन रहेगा? 92 का ऑथर कौन रहेगा? एक सेकेंड, बताइए। 92 मैं बताऊंगा, आप क्यों बताएंगे। कबीर बेदी, देख लो आप सब जानते होंगे इस एक्टर को, ठीक है। इन्होंने ये बुक लिखी story I must tell an actor's emotional journey, कि एक एक्टर की इमोशनल जर्नी कैसी होती है, इसके बारे में इन्होंने अपनी बातें बताई हैं कबीर बेदी ने, ठीक है। ये क्या है, भारतीय फिल्म अभिनेता एंड इंडियन फिल्म एक्टर। तो अगर पूछे story I must tell an actor's emotional journey किसने, तो देख लेना, ये रहेगा आपका सही जवाब। सवाल number 93, by many a happy accident recollection of a life, ठीक है, ये किसने लिखी है? देखो हो सकता है कुछ लोगों को बोर लग रहा हो, लेकिन किताबों के बारे में, ऑथर के बारे में तो पूछता ही है एग्जामिनर, तो सवाल लाना लाजमी था, तो इसलिए मैं सवाल लाया हूँ उठा के। देखो किसी को बोर हो रहा है तो उसे एंटरटेन करना मेरे को ज़्यादा आता नहीं है, मैं अपनी मेहनत करके कुछ जो भी मेरे से अच्छा बनेगा वो मैं कर देता हूँ। अगर बोर हो रहे हो तो सॉरी, कमेंट बॉक्स में डाल देना कि अच्छा कैसे फील करोगे अगर हो रहे हो तो, और अगर हो रहे हो बहुत अच्छा फील कर रहे हो तो भी कमेंट बॉक्स में डालो और लाइक कर दो, बस खुश कर दो दिल। चलो इसका जवाब देखो, by many a happy accident recollection of a life किसने लिखी है? देखो हमारे हामिद अंसारी जी ने। ये हमारे पूर्व उपराष्ट्रपति भी रहे हैं, ओके, राज्यसभा में सभापति भी रहे हैं, ठीक है, क्योंकि उपराष्ट्रपति सभापति का रोल प्ले करता है। देखो अब ये कब कब रहे हैं, 2007 से लेके 2017 तक, समझ गए, 2007 से लेके एक बार 2012 तक रहे हैं, ठीक है। उसके बाद जो रहे हैं एक बार ये रहे हैं 2012 से लेके 2017 तक, उसके बाद हमारे वेंकैया नायडू जी हैं अभी, ठीक है। तो ये दो बार रहे हैं, पहली बार ये, दूसरी बार में यहाँ पे लगातार। चलो अगले सवाल पे, सवाल नंबर आ गया 94। 94 क्या कह रहे हैं, the population myth Islam family planning and politics in India, इस बुक को किसने लिखा है? चलो इसके बारे में चलो जल्दी, इसको किसने लिखा है? अब देखो आप लिख, देखो ध्यान से देखो, सारे की सारी बुक जो लाया हूं मैं, ये जो कबरों में है, ये वो प्रोमिनेंट आदमी है जो बड़े बड़े पदों पे रहे हैं हिंदुस्तान में, ठीक है, इंडिया में। The population myth Islam family planning and politics in life, ये इसको किसने लिखा है? एस वाई कुरैशी, साहबुद्दीन याकूब कुरैशी, ठीक है। ये हमारे सेवेंटी वो सत्तरवें सेवेंटी चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहे हैं, समझ गए। चलो अब आ जाओ अपने ऑप्शन वाले खिलाड़ी, जिसको जिसको ऑप्शन पसंद आते हैं ना। सर जी बुक का नाम हिंदी में भी बताओ। मुकेश शर्मा जी बुक का नाम ऐसा ही होता है, हिंदी में ट्रांसलेट करने का कैसे कर दूं जब बुक का नाम ही उन्होंने वो लिखा हुआ है, वो हिंदी में निकाल ही नहीं रहे तो मैं कैसे करूं मेरे भाई, बताओ। चलो आ जाओ आप। फतेह वन जिसका सफलतापूर्ण परीक्षण किया गया किस देश की स्वदेशी रॉकेट प्रणाली है? Fateh one which was successfully tested in the indigenous rocket system of which country, बताओ किसका है? यूएई, इजराइल, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, क्या रहेगा सही जवाब? सवाल नंबर 95 का सही जवाब बताओ क्या रहेगा। अब आ जाओ, जिसको वो था ना बोर बोर फील कर रहा था, अब आ जाओ, वो क्या रहेगा?
बताओ किस देश की स्वदेशी? पाकिस्तान आ गया सपना राजपूत का नाम, बिल्कुल सही। इसका जो सही जवाब रहेगा आपका पाकिस्तान रहेगा, ठीक है बच्चों। चलो अब जिनको इस चीज में मजा आता है उनके ये, मैं जानबूझ के दो तरीके के सवाल लाया था, कुछ लोग ऐसे होंगे कुछ लोग वैसे होंगे। चलो आगे 96, 96 सवाल नंबर, किस देश ने दावा किया कि भारत में समानीकरण लेवी भेदभावपूर्ण है? Which country has claimed that the equalisation levy in India as discriminatory, ठीक है, डिस्क्रिमिनेशन होता है भारत में। चीन ने कहा है, संयुक्त राज्य ने कहा है, ब्राजील ने कहा है या फिर फ्रांस ने कहा है। बताओ क्या रहेगा सही जवाब 96 का। सवाल नंबर 96 का सही जवाब बताओ क्या रहेगा। सवाल नंबर 96 का सही जवाब बताओ बच्चों क्या रहेगा। 96 सवाल नंबर सही जवाब बताओ जल्दी। 96 का सही जवाब बताओ। यूएस, चाइना, नल्ला, संजीव राजपूत, इसको संजीव राजपूत को निकालो और ब्लॉक करो अभी के अभी। चलो इसका जो सही जवाब रहेगा ऊपर से ढूंढो और ब्लॉक करो। इसका जो सही जवाब रहेगा आपका यूएस रहेगा, ठीक है। यहाँ ऐसे ऐसे फालतू लोगों के लिए पढ़ाने नहीं आते हम, कुछ भी कमेंट कर जाएं। केंद्रीय कृषि मंत्रालय की किस योजना ने हाल ही में पांच साल का आंकड़ा पार किया है? Which scheme of the union agriculture ministry has recently crossed the five year mark? बताओ। पीएम किसान, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, पीएमएफवाईवी, पीएमएसबीवाई, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना या फिर प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। बताओ क्या रहेगा सही जवाब, बताओ जल्दी जल्दी। सवाल नंबर 97, आज ध्यान में कंफ्यूज मत हो जाना, सवाल का नंबर जो लिखा है कॉर्नर में लिखा है 97, ऊपर से बच्चों ध्यान से देख लेना। 97 का जवाब बताओ क्या रहेगा। 97 अगर कोई नॉलेज में है तो, नहीं तो मैं बता के आगे बढ़ूं। देखो ये एक प्रैक्टिस के तौर पे चल रहा है सेशन, पूरे दिन सुबह सात बजे से लेकर रात को दस बजे खत्म होता है। ये आपकी प्रैक्टिस के लिए है बेसिकली, ठीक है। इन दिनों को खत्म होने के बाद में फिर वही रफ्तार पे हमारी डिटेल में क्लास आ जाएंगी, ठीक है। ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सारी क्लास हो रही है। इसका जो सही जवाब रहेगा आपका बी रहेगा, P M F B Y, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म मैंने यहाँ लिखी हुई है, क्या है? प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, समझ रहे हो। फसल के लिए बीमा दिया जाता था, यानी कि इंश्योरेंस था ये। इसको कितना पांच साल कंप्लीट हो गए, अब ये बढ़ गई। चलो आगे, हाल ही में किस देश ने वन प्लेनेट समिट की मेजबानी की है? Which country has recently hosted the one planet summit? India, Japan, France या रसिया? क्या रहेगा सही जवाब? 98 का सही जवाब बताओ क्या रहेगा। सवाल नंबर 98 आपके सामने, जल्दी बताओ क्या रहेगा सही जवाब। वन प्लेनेट समिट, ठीक है, प्लेनेट को बचाने के लिए, प्लेनेट के लिए कुछ अच्छे अच्छे चीजों को बढ़ावा देने के लिए, ताकि हमारी पृथ्वी प्रकृति जो है सेफ रहे, सुरक्षित रहे, इस तरीके की समिट बताओ किसने होस्ट की? इंडिया ने, जापान ने, फ्रांस ने या फिर रशिया ने? बताओ सही जवाब 98 का। सवाल नंबर 98 सही जवाब बताओ जल्दी क्या रहेगा।
कोई नहीं, बताओ आ गया। रशिया, फ्रांस, बिल्कुल इसका जो सही जवाब रहेगा फ्रांस रहेगा आपका इसका सही जवाब। चलो अगले सवाल पे, चेरी ब्लॉसम माओ महोत्सव हाल ही में किस राज्य में आयोजित किया गया था? The cherry blossom Mao festival was organise in which state recently? Gujarat में, मणिपुर में, मेघालय, नागालैंड में या फिर केरल में? बताओ कहाँ रहेगा इसका सही जवाब, बताओ क्या रहेगा इसका सही जवाब, बताइए क्या रहेगा सही जवाब। सवाल नंबर 99 का सही जवाब बताओ क्या रहेगा। सवाल नंबर 99। बच्चों आज आप कल की मात्रा के, कल के मुकाबले कम आए हो, इसका मतलब या तो क्लास बाद में देखोगे या क्लास अच्छी नहीं लग रही है या फिर इंटरनेट खत्म हो गया होगा, सुबह सात बजे से क्लास देख रहे हो, कोई तो वजह होगी। नागालैंड जवाब में आने लगा, वाह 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 वाह। मणिपुर क्यों नहीं लिखा आपने? मणिपुर लिखो इसका सही जवाब। अगला सवाल, सवाल नंबर सौ, किस संगठन ने कर चोरी, विदेशी अघोषित संपत्ति और बेनामी संपत्तियों के संबंध में एक पोर्टल लॉन्च किया है? Which organisation has launch a portal regarding tax evasion, foreign undisclosed asset and benami property? Reserve bank ने, इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने, central board of director direct tax ने या फिर central board of indirect tax and custom ने? क्या है, एक पोर्टल लॉन्च किया है। अब क्या कर सकते हो आप और हम जैसे लोग, जैसे पड़ोस में पता लगा किसी की बेनामी संपत्ति है, ये है वो है, उसकी कम, उसकी कंप्लेंट क्या करो, इस पोर्टल पे जाके डाल दो, समझ रहे हो? तो अब पड़ोसी का अगर किसी का ऐसा है कोई तो प्लॉट लगा दो उसकी। बताओ क्या रहेगा सही जवाब, बताओ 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 जल्दी। C B D T, central board of direct tax, इसका रहेगा आपका सही जवाब। चलो अगले सवाल पे, किस राज्य में कोझिकोड में भारत का पहला जेंडर पार्क लॉन्च किया गया? Which state has launch India's first gender park in Kozhikode? बताओ, जेंडर पार्क इन कोझिकोड, बताओ किस राज्य में? केरल में, उड़ीसा में, बिहार में, मध्य प्रदेश में? क्या रहेगा सही जवाब सवाल नंबर 101 का? सवाल नंबर 101 का सही जवाब बताओ। Which state has launch India first gender park in Kozhikode? बताइए क्या रहेगा सही जवाब।
बताइए क्या रहेगा सही जवाब? देखो मेरा एक वायदा था आप लोगों से कि मैं नौ बज के एक मिनट पे आऊँगा। देखो पर आपके Rohit Sir जो है ना रोज नौ दस नौ पंद्रह कर देते हैं, इसमें मेरी गलती नहीं है, ठीक है ना। तो कमेंट बॉक्स में डालना Rohit Sir को कि अपनी क्लास ना नौ बजे छोड़ें ताकि मेरी जो क्लास है वो सही नौ बजे स्टार्ट हो सके। मेरी कोई खता नहीं है, मेरी कोई गलती नहीं है नौ पंद्रह पे आने में, ठीक है। कल भी मेरे साथ यही हुआ, आज भी मेरे साथ यही हुआ, समझ रहे हो ना आप। तो अब आप Rohit Sir को बोलना कि सर नौ बजे क्लास छोड़ो ताकि मैं आ सकूँ, समझ रहे हो। कमेंट बॉक्स में डालो। चलो इसका सही जवाब है केरल, ठीक है, केरला इसका रहेगा सही जवाब। चलो अगले सवाल पे, ताजमहल से प्रेरित होकर किस कंपनी ने अपना नया इंजीनियरिंग हब लॉन्च किया है? Which company has launch its new engineering hub inspired by the Taj Mahal? बताया, अजूबा है सातवां, ठीक है, यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में भी आता है हमारा ताजमहल, ठीक है। बताओ, धोलावीरा साइट को भी अभी ऐड किया गया है, ठीक है, रुद्रेश्वर टेम्पल को भी ऐड किया गया है। इतनी सारी बात बता दी एक सवाल में से, बताओ इसकी कंपनी जल्दी जल्दी बताओ क्या रहेगा। 102, इन्फोसिस भी कह रहे हैं कुछ। 102 का सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा आपका माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है। इसको कहाँ, नोएडा में बनाने जा रहा है। चलो, किस राज्य सरकार ने मिशन भगीरथ के नाम से अपना स्वयं का पैक पेयजल वाटर लॉन्च किया है? Which state government has launched its own pack drinking water in the name of mission Bhagirath? बताओ, तेलंगाना ने, उत्तर प्रदेश ने, असम ने, मणिपुर ने। 103 का सही जवाब बताओ क्या रहेगा। 103 का सही जवाब बताओ बच्चों क्या रहेगा। सवाल नंबर 103 सही जवाब बताओ जल्दी जल्दी जल्दी। सवाल नंबर कॉर्नर में लिखा हुआ है आज। 103 का सी, असम आ गया किसी का। मेरे क्लास की जो इन पाँच दिन की जो पीडीएफ है ये आपको 28 तारीख के बाद मिलेगी, पहले क्लियर कर दूं, ठीक है। अभी पढ़ते रहो, यहाँ भी पढ़ाया जा रहा है, इतनी मेहनत तो हो रही है, तो आप इसको पढ़ो, वीडियो आपके पास है, यूट्यूब पे पड़ी है, जितनी बार देखनी है उतनी बार देख लो, इसमें क्या दिक्कत है। अगर पीडीएफ की ज़्यादा लालच है तो एक बात बताओ, न्यूज़पेपर में तो सारी खबर रखी हुई है ना, पढ़ लो, समझा करो, थोड़ा सा सब्र करो पीडीएफ के लिए, थोड़ा अपना अपना मेहनत लगाओ, उसके बाद पीडीएफ पाओ, समझ रहे हो। तो इसका जो सही जवाब रहेगा आपका तेलंगाना रहेगा, ठीक है। तेलंगाना क्या रहेगा इसका सही जवाब। तेलंगाना ने क्या किया है, मिशन भगीरथ के तहत अपना जो है पैक वाटर, ड्रिंकिंग वाटर जो है लॉन्च किया। चलो आगे, भारत न्याय रिपोर्ट के दूसरे संस्करण के अनुसार किस राज्य में सबसे अधिक न्याय वितरण प्रणाली है? सबसे ज्यादा क्या होता है आपको न्याय का मतलब कोर्ट में जो केस गए वो उनका निपटारा सबसे ज्यादा जो कर रहा है वो जुडिशियल, जो आपकी इंडियन जस्टिस रिपोर्ट के दूसरी रिपोर्ट के अनुसार कौन सा स्टेट है? Which state has the best justice delivery system? Haryana, Maharashtra, Uttar Pradesh या फिर आंध्र प्रदेश। क्या रहेगा सही, क्या रहेगा सही जवाब?
पीडीएफ मिल जाएगी, मैं बोल तो रहा हूँ आपको, कमेंट में भी बता दिया था कि ट्वेंटी एट्थ को मिल जाएगी आपको सारी की सारी पूरे के पूरी पीडीएफ जितनी है चौबीस से लेकर अट्ठाईस तक क्लास होगी, टेंशन ना लो। तो बताओ आया किसी का रिप्लाई? एमपी कह रहे हैं कुछ लोग, महाराष्ट्र भी आया है सही जवाब। सही जवाब जो रहेगा आपका महाराष्ट्र रहेगा, ठीक है। चलो अगले सवाल पे, सूरजकुंड झील इनमें से किस राज्य में स्थित है? Surajkund lake is located in which of these state. देखो थोड़े से हल्के सवाल ले आए, थोड़ा आपका माइंड भी खुल जाए अब, ठीक है। लेकिन पेपर में आया सवाल है, मेरी मनगढ़ंत कहानी कुछ नहीं है किसी भी सवाल में। बताइए क्या रहेगा? एक सौ पाँच पक्का पता होगा बच्चों, सभी को पता होगा, जिसको नहीं पता वो थोड़ा जान लेना, इसमें कोई शर्म की बेइज्जती की बात नहीं है कि नहीं पता तो। एक सौ पाँच का सही जवाब बताओ। राहुल यार मेरी पीडीएफ क्यों नहीं डाल रहे हो तुम? बच्चों बच्चे शिकायत कर रहे हैं, डाल दो बना। हाँ मतलब अब ये काम करना, ट्वेंटी एथ को डालना है सारी की सारी। हाँ ये पाँच दिन की ट्वेंटी एथ को डाल देना, और जो पहले हैं वो सारी डलवाओ। इसका जो सही जवाब रहेगा हरियाणा रहेगा, ठीक है। अगले सवाल पे चलो, अकबरनामा किसने लिखा बताओ? ये आपके जनरल अवेयरनेस के सवाल आ गए। Who wrote Akbarnama? Akbar ने, बीरबल ने, अबुल फजल ने, या फिर भगवान दास ने? क्या रहेगा सही जवाब एक सौ छह का? सवाल नंबर एक सौ छह का। ये मत सोचना ऐसे सवाल हैं, अभी देखो ऐसे आंखें खोलने वाले सवाल आएंगे इसके दो चार एक ऊपर जाते ही। ये तो थोड़ा सा ना रिलैक्स फील कर जाओ आप। बताओ क्या रहेगा सवाल नंबर एक सौ छह का सही जवाब? C Abul Fazal, very good. Abul Fazal, Abul Fazal, सबने दे दिया जवाब, बड़े अच्छे बच्चे। चलो अगले सवाल पे, हल्दी घाटी की लड़ाई किन के बीच लड़ी गई थी? सवाल नंबर एक सौ सात। The battle of Haldi Ghati was fought between Akbar and Rana Sangram Singh, Akbar and Medini Rai, या फिर अकबर और राणा प्रताप सिंह के, राणा प्रताप के बीच में, या फिर अकबर और उदय सिंह के बीच में। बताओ सही जवाब एक सौ सात का। सवाल नंबर एक सौ सात का सही जवाब बताओ क्या रहेगा? बताओ बच्चों। एक सौ सात का सी, अकबर और राणा प्रताप, बिल्कुल सही जवाब, ठीक है, वेरी गुड। अब तो बड़े अच्छे बच्चे हो। अकबर और राणा प्रताप के बीच में ये हुआ था। इसके बाद चलो आगे, ठीक है, लगे हाथ ये भी बता देते कब हुआ था, बता दो। पंद्रह सौ सत्तर में। फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने किया? Who built Fatehpur Sikri, बताओ। अकबर ने, जहांगीर ने, शाहजहां ने, या फिर औरंगजेब ने? बताओ। उत्तर प्रदेश में है ये, आगरा में। बताओ किसने किया? अकबर ने, जहांगीर ने, शाहजहां ने, या फिर औरंगजेब ने? एक सौ आठ का जवाब बताओ जल्दी। इसके बाद अच्छा सवाल आएगा, दिमाग थोड़ा खुलेगा। एक सौ आठ का सही जवाब बताओ। पंद्रह सौ चौहत्तर, वेरी गुड, सबको पता है, वेरी गुड वेरी गुड। बताइए क्या रहेगा?
108 का सही जवाब अकबर ने, वेरी गुड। चलो अगले सवाल पे, नए भारत का पैगंबर किसको कहा जाता है? दयानंद सरस्वती को, श्री रामकृष्ण को, या फिर राजा राम मोहन रॉय को, स्वामी विवेकानंद को? सवाल नंबर 109 का सही जवाब बताओ क्या रहेगा। सवाल नंबर 109 का सही जवाब बताओ क्या होगा। मेरे पास 15 मिनट है, सवाल अभी बचे हैं, जल्दी जल्दी जवाब दे दो। मैं देखो बहुत शिद्दत के साथ आराम से पढ़ा रहा हूँ, भगा नहीं रहा हूँ, ताकि ऐसा ना लगे कि क्लास को क्या रोकेटी बना दिया हो। मैं कल बुरा फील कर रहा था क्योंकि बहुत तेज क्लास पढ़ाई मैंने, तो मैं कोई तरीका देख लूंगा। 500 सवाल पढ़ाने हैं, किस तरीके से पढ़ाने हैं उनका कोई ना कोई तरीका निकालेंगे। वैसे तो 500 काउंटिंग करोगे ना आप, तो एक सवाल में से 3 सवाल निकालता हूँ, उसी का हिसाब से 500 बनने हैं। दिमाग लगा लेना, कहीं गिनते बैठ जाओ 1 2 3 4 5 6 7 8। पॉसिबिलिटी है कि वो 500 गिन के यहाँ लिख भी दूं, लेकिन अगर ना भी लिखूँ तो 500 पक्का पक्का पढ़ा देता हूँ मैं। चलो आगे, हो गया 109 का सही जवाब दयानंद सरस्वती, दयानंद सरस्वती, राजा राम मोहन राय। कंफ्यूज हैं बच्चे, तो जो कंफ्यूज हैं कोई बात नहीं, एग्जाम का टाइम है, स्ट्रेस नहीं लेना। सही जवाब क्या है? राजा राम मोहन रॉय, ठीक है। सती प्रथा को भी इन्होंने खत्म किया था। चलो, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य की कार्य अवधि कितनी होती है? मैं यूएनएससी इतनी बार पढ़ा चुका पिछले कई दिनों में, बताओ क्या होती है? अस्थायी सदस्यों की जो कार्य अवधि है कितनी होती है? What is the term of a non permanent member of the United Nation Security Council? बताओ क्या रहेगा इसका सही जवाब, बताओ क्या रहेगा सही जवाब, बताइए। देखो मेरे इतने दुश्मन है ना कि डिसलाइक कर ही जाते हैं, मेरे को समझ में नहीं आती इतना क्या बुरा पढ़ा रहा हूँ, मेरी शक्ल पे बुरा लिखा है, मेरे इसमें बुरा लिखा है, सारा टक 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 डिसलाइक कर जाते हो, बुरा लगता है यार। अच्छा एक बात बताओ, कितने लोग हैं यहाँ जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ Adhyayan Mantra का यूट्यूब चैनल? देखो यूट्यूब पे पढ़ाई नहीं, हम नहीं, सभी जो भी लोग पढ़ा रहे हैं, मैं इसमें कोई ऐसी बात नहीं कहूँगा कि हम ही इकलौते हैं, अजूबे हैं जो यूट्यूब पे आपको मेहनत करके पढ़ा रहे हैं। सारे बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन होंगे जो मेहनत कर करके पढ़ाते हैं यूट्यूब पे, तो उनको क्या करो आप प्रसाद के रूप में, ठीक है, क्या करो, सब्सक्राइब बटन दबा दो, और उनकी जितनी वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक दबा दो, सबकी दबा दिया करो। मैं नहीं कहता हमारी हमारी, जिसकी अच्छी लगे सबकी किया करो, अगर अच्छी लगे तो, अगर बेकार लगे तो मत करो, हमारा भी बेकार लगे तो अनसब्सक्राइब कर देना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो इसका जो सही जवाब रहेगा 2 साल रहेगा। भारत का अभी कार्यकाल चल रहा है, अब इसकी थोड़ी डिटेल बता दूं। अगस्त में यूएनएससी की जो अध्यक्षता कर रहा है वो कर रहा है भारत, तो भारत भी एक नॉन परमानेंट मेंबर है जिसका कार्यकाल अब चल रहा है इस साल, ठीक है। तो अभी इनका कार्यकाल चल रहा है, तो अस्थायी जितने सदस्य होते हैं टोटल 15 सदस्य होते हैं, 5 आपके परमानेंट मेंबर, 10 आपके नॉन परमानेंट मेंबर, भारत भी उनमें से नॉन परमानेंट में से है, ठीक है। तो इनका कार्यकाल जो होता है 2 साल का होता है, उसके बाद फिर कुछ सफल हो जाएगा, कोई और हो जाएगा उसका, ठीक है। चलो आगे, सार्क का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Where is the headquarter of SAARC located? पहले सार्क की फुल फॉर्म डालो, उसके बाद इसका जवाब डालना। सार्क में पढ़ा चुका कई पिछले कई सवालों में, ठीक है। बताओ, चलो चलो जल्दी बताओ, सार्क की पहले फुल फॉर्म बताओ, बताओ क्या रहेगा। सार्क की पहले फुल फॉर्म लिखो, उसके बाद आगे। जिसको नहीं पता उसको पता तो लगे, उसको नहीं पता, जिसको नहीं पता उसको होमवर्क, जिसको पता है वो कमेंट बॉक्स में डाल दो। अब मैं मुड़ रहा हूं इसके पीछे। इसका जवाब क्या आ गया? काठमांडू, बिल्कुल नेपाल काठमांडू, बिल्कुल सही जवाब। अब जिसको नहीं पता वो याद कर लेना, जिसको पता है उसने कमेंट बॉक्स में डाल दिया, वेरी गुड, नहीं डाला तो देखो। अब आ जाओ, डायनामाइट का आविष्कार इनमें से किसने किया था? जेपी डनलोप या फिर अल्फ्रेड नोबेल ने किया था, जेम्स सिमंस ने किया था, या फिर पीटर हरगिव्स ने किया था? बताओ क्या रहेगा। डायनामाइट पता है क्या होता है? बूम ऐसे कर देता है, ठीक है, विस्फोटक होता है एक डायनामाइट जो होता है एक विस्फोटक होता है। इनमें से किसने उसको इजाद किया, आविष्कार किया? बताओ क्या रहेगा सही जवाब, बताओ। सवाल नंबर 112 का सही जवाब दो, क्या रहेगा? चलो बच्चों जल्दी जल्दी बताओ, टाइम मेरे पास कम है, मैं तो टाइम पे ध्यान ही नहीं दे रहा हूँ, इतना वो हो गया ना, मैं आपको बुरा फील नहीं करवा सकता, इसलिए मैं भगा ही नहीं रहा हूँ। तो क्या करूँ, मजबूरी है मेरी। 28 के बाद मैं किसी की नहीं सुनूंगा, टेंशन ना लो। 2 घंटे कहोगे 2 घंटे, 3 घंटे कहोगे 3 घंटे, 6 घंटे कहोगे 6 घंटे, जितने घंटे कहोगे उतने घंटे पढ़ाऊंगा मैं, टेंशन नहीं लेना। इसका सही जवाब आप क्या आ गया? बिल्कुल सही, आपका जो जवाब रहेगा अल्फ्रेड नोबेल, ठीक है। चलो आगे, सवाल नंबर आपका 113, किसने कहा था कि लोकतंत्र ऐसी सरकार होती है जो जनता की, जनता के द्वारा जनता के लिए होती है? महात्मा गांधी ने, जवाहरलाल नेहरू ने, अब्राहम लिंकन ने, जॉर्ज वॉशिंगटन ने। बताओ। जॉर्ज वॉशिंगटन थे पहले राष्ट्रपति कहाँ के? यूएस के। बताओ आगे, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, अब्राहम लिंकन या फिर George Washington. Who said that diplo वो democracy is a government of the people, by the people and for the people. क्या रहेगा सही जवाब 113 का? जल्दी बताओ 113 का सही जवाब बताइए आगे जल्दी। अब्राहम लिंकन एकदम सही जवाब, ठीक है। ये सोलहवें सिक्सटीन थे क्या प्रेसिडेंट ऑफ यूएस। चलो, गाय किस देश का राष्ट्रीय पशु है, इस बात का जवाब बताओ 114 का, ईमानदारी से, सच में बता रहा हूं, जिसको अगर गलती में गूगल पे किया तो क्या है ना, गाय माता लगाएगी पाप, समझ रहे हो, गाय माता पाप लगाएगी अगर गूगल किया। अब मैं देखता हूँ कितनों को पता है, कमेंट बॉक्स में मैं कमेंट देखूंगा। अब यही काम है मेरा अगले 30 सेकंड के लिए, जल्दी बताओ गाय माता कहाँ का राष्ट्रीय पशु है? 114, 114, पाप लगेगा, सच बता रहा हूं मैं, लूज मोशन भी हो सकते हैं अगर गूगल किया तो। अरे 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 अरे, इंडिया भी आ गया, हिमांशी, इंडिया, नेपाल, इंडिया भी आ रहा है बहुत का, इंडिया एक और का आ गया, फजू फरजाना का आ गया, भूटान भी आ गया, भूटान आ गया, देखो कितनों का।
चलो नेपाल इंडिया का वांग है, किसी को पता भी नहीं है क्या? चलो इसका जो सही जवाब रहेगा नेपाल रहेगा। गाय कहाँ का राष्ट्रीय पशु है पूछा जाए तो नेपाल। समझ रहे हो, ऐसे सवाल हैं, लगते हैं आसान है, होते नहीं है। पर 115, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? बताओ बताओ क्या रहेगा? बच्चे बच्चे कह रहे हैं फास्ट फास्ट उड़ जाएं, very good, fast fast slow slow, एक पोल चला है। इसका जवाब बता दो चलो जल्दी। 115 का क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राष्ट्र कौन सा है राज्य? राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या उत्तर प्रदेश? ठीक है बताओ। ए राजस्थान, यूपी भी आ गया कुछ का। तो बच्चों क्या है ना, largest state as a term of area, ठीक है, एरिया के हिसाब से जो सबसे बड़ा है वो है राजस्थान, समझ गए, ये होगा। अगर पॉपुलेशन की वजह से पूछे, पॉपुलेशन के उससे, तो उत्तर प्रदेश रहेगा। अब राजस्थान के बाद कौन सा है? मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद उत्तर प्रदेश। किससे? टर्म्स ऑफ एरिया, क्षेत्रफल की दृष्टि से ये है क्रम वाइज, ठीक है। चलो अगले सवाल पे, काजीरंगा नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? यह सवाल इसलिए लाया गया है कि अभी मैंने लास्ट कुछ क्लास के पहले, तीन चार क्लास के पहले बताया था काजीरंगा पार्क को क्या कर दिया गया है, सैटेलाइट फोन से सेट कर दिया गया है। बहुत बड़ा पार्क है, तो सैटेलाइट फोन बीएसएनएल ने दस सैटेलाइट फोन प्रोवाइड कराए हैं यहाँ पे, ठीक है। कर्नाटक, असम, उड़ीसा, गुजरात क्या है? इसका सही जवाब आपको बच्चे बच्चे को पता होगा, जल्दी बता दो, नहीं तो मैं बता के क्या करता हूँ, आगे चलता हूँ। चलाओ, मैंने बता दिया, आसाम रहेगा सही जवाब। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 की मेजबानी किस देश को करनी है? अगले जो सवाल आएंगे वो बिल्कुल आएंगे करंट अफेयर से रिलेटेड। चलो बताओ क्या रहेगा। Which country is to play host to the FIFA under 17 women world cup 2022? US, France, Japan, India. अगले सवाल सारे के सारे current affairs हैं, बहुत अच्छे सवाल हैं, पहले बता रहा हूं, जो जाएगा छोड़ के पछताएगा, बाकी जवाब दे दो जो अवेलेबल है। सवाल नंबर 117, सवाल नंबर 117 बताओ क्या है। आज आप लोगों की संख्या कम है, मुझे थोड़ा सा बुरा लग रहा है, कोई बात नहीं। बताओ 117 आ गया, 117 डी डी डी, बिल्कुल सही जवाब इंडिया। चलो अगले सवाल पे, सवाल नंबर 118, चीन की मदद से पाकिस्तान द्वारा लॉन्च किए गए होममेड कोविड 19 वैक्सीन का नाम क्या है? What is the name of the homemade COVID 19 vaccine launch by Pakistan with the help of China? बताओ, चाइना की हेल्प लेके पाकिस्तान ने क्या बनाई? एक वैक्सीन बनाई बेचारे ने। तो बताओ पाकवैक्स, सिनोवैक्स, सिनोफार्म या फिर पाक शील्ड, क्या रहेगा सही जवाब? सवाल नंबर 118 का सही जवाब बताओ जल्दी, मेरे पास समय कम, सवाल ज्यादा। किसी को पता है? 118 का सही जवाब बता दो, किसी को पता है तो।
बिल्कुल पाक वैक, ठीक है। अब चाइना ने चाइना के हेल्प से बनाया पाक वैक, ठीक है। चाइना की वैक्सीन का नाम क्या है? सीनोफार्म। अगर पूछ ले कोई तो ये चाइना की वैक्सीन का नाम है, ठीक है। हमारा जो सही जवाब है ये है। चलो अगले सवाल पे, सवाल नंबर 119, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और मालदीव के साथ साथ जापान के बीच किस क्षेत्र में एक समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? The union cabinet has approved MOU between India and Maldives as well as Pakistan as well as Japan in which sector? बताओ, सिविल एविएशन में, शिपिंग में, सस्टेनेबल अर्बन डेवलपमेंट में या फिर डिफेंस में? मेरे को पता है इसका नहीं पता होगा, इसलिए मैं ज्यादा फोर्स नहीं करूंगा। इसका जो सही जवाब रहेगा सस्टेनेबल अर्बन डेवलपमेंट, इसका जो रहेगा बच्चों सही जवाब रहेगा। चलो अगले सवाल पे। अरे ये क्या हो रहा है? ओ शिट, क्या होगा भैया, गड़बड़ हो गई, मेरे सारे पोल खुल गए। ये तो पोल खुल गई हमारे सवालों की। तो सैड, ये आगे थे क्या हम? ये ये हाँ, ये तो पोल खुल गई हमारे सवालों की। कोई बात नहीं, जो है उसने चीटिंग कर लिया, जिसने पहले देख लिया वो चीटिंग कर चुका, वो क्या करेगा, जल्दी जवाब देगा, इसलिए हम टाइम नहीं देंगे। चलो इस पे, तो इसका जो सही जवाब मैंने बताया आपको रहेगा सी, ठीक है। चलो अगले सवाल पे, सवाल नंबर अगला 120, फ्रेंच ओपन टूर्नामेंट 2021 के महिला खिताब की विजेता कौन है? Who is the winner of the women's title of French Open tournament 2021? बताओ क्या रहेगा सही जवाब, बारबोरा केजी सिवोको या फिर नाओमी ओसाका, सिमोना हालेपी या फिर जेनिफर ब्रेडी? क्या रहेगा सही जवाब? बारबोरा क्रेजिकोवा या फिर Naomi Osaka, Simona Halep, Jennifer Brady, क्या रहेगा सही जवाब 120 का? जल्दी बताओ भाई, एक बार बताना मेरे पास कितना समय है। बिल्कुल इसका जो जवाब दे रहे हैं गलत दे रहे हैं सारे के सारे, ठीक है। इसका जो सही जवाब रहेगा आपका रहेगा ए, ठीक है। क्या रहेगा? ए। 120 का सही जवाब होगा बच्चों ए। ओके, क्या कहेगा? बारबोरा क्रेजसिकोवा। चलो अगले सवाल पे, सवाल नंबर 121, किस राज्य ने प्रत्येक बीपीएल परिवार को 1 लाख रुपए की राहत देने की घोषणा की है जिसमें कोविड नाइनटीन के कारण कमाऊ सदस्य खो दिया है? Which state government has announce 1 lakh relief to each BPL family that lost earning member? Earning member खोने वाले परिवार को 1 लाख रुपए देने की घोषणा किस सरकार ने करी है? 121 सवाल नंबर पूछ रहा है, तमिलनाडु, कर्नाटक, गुजरात या उड़ीसा? क्या रहेगा सही जवाब? एक मिनट में बता दो, ज्यादा समय नहीं है हमारे पास। एग्जैक्ट दिखाना कितना टाइम है।
ठीक है, ओके, हाँ अच्छा अच्छा मेरे को ये देखना है, ठीक है डन। ठीक है, कर्नाटक इसका सही जवाब, बिल्कुल सही मेरे बच्चों, जिसने कर्नाटक दिया है वो बहुत अच्छे बच्चे हैं। कुछ बच्चे नाराज होंगे, उनके कमेंट नहीं पढ़े जा रहे हैं, ठीक है, कुछ लग रहा होगा तेज कर रहे हैं, उनसे मेरी माफ़ी पहले ही मांग चुका मैं, एक बार और मांग लेता हूँ। जिसको लग रहा है तेज पढ़ा रहा है उनके लिए माफ़ी, अट्ठाईस तारीख के बाद बहुत स्लो पढ़ाएंगे, ठीक है। किस भारतीय बैंक ने सलाम दिल से पहल शुरू की है? Which Indian bank launch Salaam Dil Se initiative? मैं बता देता हूँ इसका सही जवाब क्या रहेगा। इसका सही जवाब जो रहेगा बच्चों वो रहेगा आपका H D F C bank, ठीक है, कुछ नहीं है इसका सवाल में, कोई दम नहीं था। एक सौ तेईस, घरेलू हिंसा रोकथाम और संरक्षण विधेयक दो हज़ार इक्कीस जो हाल ही में चर्चा में रहा, किस देश से संबंधित है? Domestic violence prevention and protection bill two thousand twenty one which has the in the news recently is associated with which country? India, Pakistan, Afghanistan, Kuwait. क्या रहेगा सही जवाब? जल्दी बताओ क्या रहेगा सही जवाब, बताइए। आ गया इंडिया, इंडिया, अफगानिस्तान आ रहा है, वेरी गुड। अफगानिस्तान खबरों में है तो लग रहा है लोगों को अफगानिस्तान है, वेरी गुड। इंडिया भी लग रहा है, वेरी गुड। वेरी बैड क्या होता है? गलत जवाब, तो पाकिस्तान रहेगा सही जवाब। चलो आगे, स्वदेशी आस्था और संस्कृति विभाग स्थापित करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है? Which Indian state UT is first to set up department of indigenous faith and culture? West Bengal, Assam, Kerala या फिर मध्य प्रदेश? क्या रहेगा एक सौ चौबीस का सही जवाब? एक सौ चौबीस का सही जवाब बताओ क्या रहेगा? एक सौ चौबीस का सही जवाब बताओ क्या होगा? एक सौ चौबीस सही जवाब बताओ क्या रहेगा? सवाल नंबर एक सौ चौबीस का सही जवाब बताओ। बहुत अच्छे सवाल आपका इंतजार कर रहे हैं, एक सरप्राइज सवाल आएगा, मोटिवेट भी करेगा, अभी आएगा, बहुत नॉलेजेबल सवाल है। चलो आगे, सवाल नंबर एक सौ चौबीस सही जवाब जल्दी। आसाम बिल्कुल सही जवाब। चलो बच्चों इस सवाल के बाद ये बताओ क्लास कैसी लग रही है? मेरे क्लास के आते आते आधों का तो इंटरनेट ही खत्म हो जाता होगा। बताओ क्लास कैसी लग रही है? एक तीस पाँच क्या है ना, दस बीस सेकंड मेरे लिए निकालो, बताओ कैसी लग रही है क्लास? सर प्लीज स्लो। अरे स्लो हूँ मैं तो, फास्ट ही नहीं हूँ। पूरे सात बजे से लेकर अभी तक की क्लास देख लो, मेरे से स्लो कोई नहीं मिलेगा आपको। मैं सबसे स्लो चल रहा हूँ। मैं मैं रात को सो ही नहीं पाया कल की क्लास फास्ट करवा के आपको। मेरे को खुद बुरा फील हुआ कि ये क्या किया, वो फास्ट हो गई लास्ट में ना, बिल्कुल स्लो चलेगी, टेंशन ना लो। बढ़िया, thank you thank you thank you thank you thank you so much. आप लोगों का प्यार मेरा मोटिवेशन। चलो अगले सवाल पे, सवाल नंबर एक सौ पच्चीस, कौन सा भारतीय राज्य केंद्र शासित प्रदेश दो हज़ार इक्कीस से लेकर तीस के लिए जनसंख्या नियंत्रण पर अपनी नई नीति का अनावरण करने के लिए तैयार है? Which Indian state UT is set to unveil the its new policy on population control for two thousand twenty two आपका थर्टी? बताओ क्या?
पॉपुलेशन कंट्रोल फॉर 2020 से 30 के लिए कौन सा स्टेट? वेस्ट बंगाल, असम, उत्तर प्रदेश या फिर आपका मध्य प्रदेश? क्या रहेगा सही जवाब? बच्चों मेहनत तो करनी पड़ेगी आपके लिए, नहीं तो यहाँ टिकने कौन देगा, समझ रहे हो? और पुरानी वीडियो भी देख लेना, जिसको मैं बार बार बोल रहा हूँ, जो पुरानी वीडियो है उनको भी देख लेना, कल की वीडियो को भी देख लेना, ठीक है, और पुरानी को भी देख लेना पेपर के लिए, क्योंकि अनाउंसमेंट हो गया आज टीजीटी एसएसटी की फीमेल का भी आ गया है और स्पेशल एजुकेटर का भी आ गया डीएसएसपी का, ठीक है, प्राइमरी वालों का। तो समझ रहे हो, अब अच्छे से तैयारी करो, वीडियो को देख लो, पीडीएफ अट्ठाईस तारीख के बाद इसकी भी मिल जाएगी। इसका जो सही जवाब रहेगा आपका उत्तर प्रदेश रहेगा, ठीक है। सही जवाब क्या है? यूपी। विकास इंजन किस संगठन से संबंधित है? Vikas engine is associated with which organisation? DRDO, Indian railway, Air India या फिर इसरो? 126 का सही जवाब बताओ क्या रहेगा। सवाल नंबर 126 का सही जवाब बताओ क्या रहेगा बच्चों। डीआरडीओ आ गया सही जवाब लोगों का, किसी का इंडियन रेलवे भी आ गया है, एयर इंडिया नहीं कहा किसी ने, एयर इंडिया भी कह दो यार। सारे ऑप्शन एक एक बच्चा सारे ही ले लिया करो नाम, फिर कोई कमी नहीं रह जाएगी, ठीक है। इसका जो सही जवाब रहेगा आपका इसरो। क्या रहेगा? इसरो इसका रहेगा एकदम सही जवाब। सवाल नंबर 127, सवाल नंबर 127 क्या कह रहा है? 199 का सेनारी नरसंहार जो हाल ही में चर्चा में रहा किस राज्य में हुआ था? Senari massacre of 1999 which was in the news recently happen in which state? West Bengal, Bihar, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh. क्या रहेगा सही जवाब? जल्दी बताओ, बताओ सही जवाब क्या रहेगा 127 का। तो बच्चों इस टाइम पे क्या था, लगभग लगभग 30-35 जो अपर क्लास के लोग थे उनको क्या किया था इस नरसंहार में माओवादियों ने, ठीक है, नक्सलाइज ने क्या कर दिया था, मार दिया था, ठीक है। तो अब ये चर्चा में है, उनमें से कई सारों को दस बारह को पनिशमेंट भी मिली है, तो उतनी डिटेल में जाने का आपका कोई है ही नहीं ताल्लुकात, बस यही पूछा जाएगा किस राज्य से संबंधित रखता है, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब रहेगा आपका बिहार रहेगा, समझ रहे हो, बिहार इसका रहेगा सही जवाब। तो ये पूछ ले आपसे कि सेनारी गांव, सेनारी गांव है ये एक, ठीक है, तो सेनारी गांव कहाँ है, तो पूछ लेगा आपका बिहार में, ठीक है। सेनारी विलेज के बारे में पूछ सकता है कि किस स्टेट में है। चलो अगले सवाल पे, किस संस्थान ने फास्टर या इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड का फास्ट एंड सिक्योर ट्रांसमिशन नाम से एक नई योजना को शुरू किया है? Which institute which institution has launch a new scheme named faster और fast and secure transmission of electronic record? Reserve Bank of India ने, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने, या फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने, central bureau of investigation CBI ने? क्या रहेगा इसका सही जवाब बताओ। 128 का सही जवाब बताओ बच्चों, क्या रहेगा?
128 का सही जवाब बताओ क्या रहेगा, फिर मैं थोड़ी सी डिटेल बता दूंगा आपको इसकी। बहुत अच्छी चीज हुई है ये, बहुत ज्यादा अच्छी। बताइए। आरबीआई कह रहे हैं कुछ लोग, RBI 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 RBI, very good. RBI वालों बहुत अच्छी बात है, आपको जानकारी है, लेकिन क्या है, गलत है, ठीक है। गलत जानकारी, अधूरी जानकारी खराब होती है। इसका जो सही जवाब रहेगा आपका सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया रहेगा, ठीक है। आप समझो इसको क्या है, फास्टर और फास्ट, ठीक है, फास्टर और फास्ट। तो इसके क्या होगा, अभी तक क्या होता था, जैसे किसी को बेल के ऑर्डर हुए तो उसकी हार्ड कॉपी चाहिए होती थी, तब जाके उसको बेल का प्रोसेस होता था। सपोज करो किसी को बेल सुप्रीम कोर्ट से मिली है तो हार्ड कॉपी जाएगी वहां पे जहां पे वो जेल में होगा, जेलर के पास, ठीक है, तो तब जाके उसको बे मतलब वो रिहा होगा। अब इसमें क्या होगा, एक सिक्योर प्लेटफॉर्म बना दिया, जैसे ही जजमेंट आएगा उसको इस पे अपलोड कर देंगे ऑन द स्पॉट, वहां पहुंचेगा वो, उसको डाउनलोड करेंगे, देखेंगे, जो भी करेंगे, उसको बेल मिल गई, फारिग, फ्री, समझ रहे हो। कोई भी किसी भी तरह का ऑर्डर होगा उसको सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर होगा वो फास्टली क्या है, जा सके जेल के पास या फिर आपके district high court, district court के पास या फिर स्टेट हाई कोर्ट्स के पास, जो भी उनके ऑर्डर होंगे तो उनका जो फास्ट ट्रांसमिशन है, फास्ट वो पहुंच जाए। ये जो लॉन्च किया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने किया है, बहुत अच्छा इन्होंने एक इनिशिएटिव लिया है। हमारा सवाल नंबर 129, सवाल नंबर 129 क्या है, टोक्यो ओलंपिक में पुरुष एकल बैडमिंटन में स्वर्ण पदक किसने जीता? Who won the gold medal in men's single badminton at Tokyo Olympic? बताओ क्या रहेगा सही जवाब, वांग युलू, ली यांगो, वांग चिलिन या फिर विक्टर एक्सले एक्सेलसेन। क्या रहेगा सही जवाब, जल्दी बता दो, मेरे पास समय बहुत कम है, एक मिनट हमारे बची है। बताओ सही जवाब। 129 का ओलंपिक का सवाल है, मेरे को लग रहा है पक्का पता होगा, जल्दी बता दो इसका जवाब। देखो धीरे धीरे पवन हाई कोर्ट में भी है, ठीक है। अभी सुप्रीम कोर्ट ने इसको लॉन्च किया है तो ऑब्वियसली जब उन्होंने ऑर्डर दिया तो हाई कोर्ट भी अपना स्टेट वगैरह सारे मिलके अपना बनवा लेंगे, ठीक है। तो बताओ इसका क्या रहेगा। आगे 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 सी, कोई सी विक्टर आ गया किसी का, ठीक है। चलो इसका जो सही जवाब रहेगा आपका विक्टर एक्सेलसेन, इसका सही जवाब रहेगा, ठीक है। चलो अगले सवाल पे, सवाल नंबर, नेहरू तिब्बत और चीन के लेखक कौन है? एक बुक का नाम है ये, ठीक है, एक बुक आई है नेहरू तिब्बत और चीन, ये एक बुक है, इसके लेखक इनमें से कौन है? अरविंद एडिग या फिर रमेश नारायण, अवतार सिंह भासिन या फिर रामचंद्र गुहा। क्या रहेगा इसका सही जवाब? क्या रहेगा सही जवाब? मैं बता देता हूं क्योंकि हमारा समय क्या है, खत्म हो जाएगा, मैं ना रिकॉर्ड खराब नहीं करूंगा। अवतार सिंह भसीन इसका सही जवाब रहेगा। इसके साथ हमारी क्या है, क्लास खत्म हो गई। कल की क्लास का तीसरा दिन हमारा, कल हमारी फिर से क्लास स्टार्ट होगी, ठीक है। आज के लिए यहीं पे क्या करता हूं मैं, विश्राम देता हूं अपनी क्लास को, क्योंकि देखो साठ मिनट के अंदर अंदर मेरे को अपनी खत्म करनी है बात। गुड इवनिंग आपको, गुड नाइट सभी को, ठीक है। कल मिलता हूँ तीसरे दिन को लेके अपना। उम्मीद है आपको क्लास अच्छी लगी होगी, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। Bye bye, take care, stop the stream, okay bye bye.